बहुत स्वागत व्यूअर्स आप सभी का, आप देख रहे हैं आपका शो kahani Kursi Ki. मैं हूं सौरभ, आपके साथ मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, राहुल महाजन साहब, समीर शेवगांवकर साहब, प्रोफेसर संगीत रागी साहब। ब्रेक से पहले हमने जितने ये दावे हुए थे amit shah जी का, खड़गे जी का, ममता जी, ममता जी का, अखिलेश यादव जी का, इतनी सीट उतनी सीट आएंगी, उसका हमने यहाँ पर रियल टाइम कर लिया एक चेक। इतना तो अंदाजा रहता ही ना किस स्टेट में आप भाई मिनिमम कितनी सीटें जैसे आप भाजपा को दे रहे हैं। तो राज्य भर राज्य चलते गए, हम भी उनकी इतनी मिनिमम, उसमें हमने कंजर्वेटिव रखा कि इसमें यहाँ राजस्थान में भी डाउन मान लिया हमने, यूपी में हमने डाउन मान लिया, पैंसठ सीट मान लिया, आ, इसके अलावा और राज्यों के अंदर भी हमने मान लिया कि यहाँ सीटें कम होंगी। तब भी जो आंकड़ा है वो ऑलरेडी दो सौ बहत्तर टच कर रहा है। जो अभी हमने नॉर्थ ईस्ट की बात नहीं की है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड की बात नहीं की है, तमिलनाडु में एक दो चार सीटें जो आएंगी उसकी बात नहीं की है, केरल में खाता खुलेगा या नहीं, आंध्रा में खाता खुलेगा या नहीं, इसकी हम लोगों ने चर्चा नहीं की। तो ये सारे स्टेट्स, बड़ी स्टेट्स को लिए बगैर भी दो सौ बहत्तर बीजेपी को मिलती दिख रही है हमें अभी तक, कहीं उसमें अड़चन दिखाई दे नहीं रही। तो जो amit shah कह रहे हैं कि हम तो चार चरण में दो सौ सत्तर पार हो गए, एक मुमकिन है कि ये बात सच हो जाए। खैर, अब जरा दूसरे कैंप की बात कर लेते हैं। राहुल गांधी क्या कर रहे हैं, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी कहाँ हैं? तो प्रियंका गांधी तो डेरा डाले हुई हैं रायबरेली में, वो रायबरेली से हट ही नहीं रही हैं। रोज सभाएं, रोज मीटिंग, कार्यकर्ताओं से मिलना, लोगों से मिलना और लोगों को अपने परिवार की बातें याद दिलाना। मैं वो आपको सुनाऊंगा अभी। राहुल गांधी लेकिन वहां भी नहीं है, एक दिन के लिए गए थे, फिर अब वो दिल्ली आ गए। दिल्ली में अपने घर में हैं, दस जनपद पर, जहां उनकी माताजी का रहती हैं, और वहां उन्होंने कल एक वीडियो बनाया। वीडियो में क्या था? वीडियो में सोनिया जी और राहुल जी पुरानी एल्बम देख रहे हैं, पारिवारिक एल्बम देख रहे हैं, जिसमें राजीव गांधी जब दौरों पर जाते थे अमेठी में, रायबरेली में, वहाँ की तस्वीरें हैं। तो वो तस्वीरें देख करके वो नॉस्टैल्जिक होकर थोड़ा पुरानी बातें कर रहे थे। राहुल, राहुल गांधी कह रहे हैं हाँ मैं दस साल का था जब मैं उनके साथ जाता था, यहाँ पर बाढ़ आ जाती थी इस इलाके के अंदर, लोग आते थे, कैसे पापा से मिलते थे, ये सारी बातों को वो याद कर रहे हैं। वो यही बता रहे हैं कि पापा ने, मैं, पापा ने, राजीव गांधी ने मतलब फिर सोनिया जी ने और फिर मैंने मतलब राहुल गांधी ने, हमने कितना काम किया अमेठी और रायबरेली के लिए। इंटरेस्टिंगली वो उन, उस बातचीत में ये भी चर्चा हो रही है कि कभी ये लगता था कि तरक्की में, विकास में अमेठी रायबरेली से आगे निकल जाती थी, कभी रायबरेली अमेठी से आगे निकल जाया करता था। तो एक कंपटीशन चलता था कि कहाँ ज़्यादा विकास हो रहा है। अब कितना हुआ वो हम लोग अभी चर्चा कर लेंगे उसकी वो। और इसके अलावा जो दिनेश प्रताप सिंह चुनाव लड़ेंगे राहुल गांधी के सामने, वो तो ये कह रहे हैं कि मैं इनको गांधी मानता ही नहीं। कहाँ के गांधी हैं भाई? अपने दादा को याद कर लो, दादा का नाम फिरोज गांधी था। उन्होंने कहा फिरोज खान, लेकिन उनका नाम फिरोज गांधी था।
गैंडी था, गैंडी।
उनका नाम तो लेते नहीं, उनकी कब्र पर तो कभी जाते नहीं दुआ पढ़ने के लिए। हालांकि कल फिरोज गांधी का नाम राहुल गांधी और, और सोनिया गांधी ने लिया। ये सोनिया गांधी के ससुर हुए और दादा, दादा हुए राहुल गांधी के। और उसमें दूसरा, जब वो नेहरू जी की बात करते हैं ना उसमें उस वीडियो में राहुल जी, तो नेहरू जी को पर दादा कहते हैं।
पर नाना नहीं, पर दादा कहते हैं। तो मतलब फिरोज जी का जिक्र एक बार और उसके बाद फिर वो साइड से जो है डाइवर्जन लेकर के चले जाते हैं नेहरू जी पे।
नहीं देखिए, इसमें क्या है ना कि ये ये थोड़ा सा इसको कहते हैं ना कि वो बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। जो अंग्रेजी में सोचते करते हैं तो वहाँ uncle, aunty, grandfather, grandmother, तो वहाँ ये नहीं होता। वहाँ नाना नानी, मामा मामी, चाचा चाची, मौसा मौसी, बुआ फूफा, इतना नहीं होता है। तो इसलिए वो देना चाहिए लाभ उनको, इतना तो ठीक है, इसमें कोई बहुत दिक्कत नहीं।
चलिए ठीक है। और गिरिराज सिंह ये कह रहे हैं केंद्रीय मंत्री कि राहुल चुनाव खत्म होने दीजिए, राहुल गांधी सोनिया गांधी देश छोड़कर भागने वाले हैं। अब इसमें से एक बात लेकिन की जा सकती है, कुछ चर्चाएं ऐसी हमने लोगों के बीच में ऐसी आवाजें उठने लगी हैं कि क्या ये चुनाव अगर राहुल गांधी हार गए तो क्या ये उनकी जीवन का आखिरी चुनाव होगा? मतलब क्या वो फिर एक्टिव Politics से, चुनावी राजनीति से हो सकता है अपने आप को अलग कर लें, क्या ऐसा होगा? इसकी कुछ लोगों ने ऐसी चर्चा शुरू की है, इस पर भी हम बात करेंगे। तो मैं आपको अब ये प्रिया बयान दिखा रहा हूं, देखिए पहले आपको मैं सुना रहा हूं प्रियंका गांधी क्या कह रही हैं, फिर मैं आपको सुनाऊंगा दिनेश प्रताप सिंह और उसके बाद गिरिराज सिंह। तीनों बयान सुनाइए।
मोदी जी जब किसानों के बीच में कभी गए ही नहीं हैं, जब से प्रधानमंत्री बने हैं, जब किसी एक गरीब के घर में घुसे ही तक नहीं है, मोदी जी को देखते हैं ऐसा साफ सुथरा कुर्ता तो मैंने जिंदगी में नहीं देखा। हर दस मिनट बदलते होंगे या फिर कुछ करते नहीं हैं। मेरे पिताजी घर आते थे और दाग भरे रहते थे, धूल सर पर धूल, मुंह पे धूल, घबराहट हो जाती थी देख के। इधर इधर तक उनके हाथ पे निशान होते थे, दाग होते थे, लोग यूं यूं पकड़ के उनसे मिलना चाहते थे, नाखून के निशान होते थे। और ये आपके प्रधानमंत्री, ऐसी चमक है चेहरे पे कि महिलाएं जी अगर हमको भी पता चल जाए ना कि क्या लगा रहे तो हम सब भी लगाना शुरू करें।
अगर पूरा देश जानता है असली गांधी का नाम महात्मा गांधी, जिनको हम लोग राष्ट्रपिता कहते हैं, लेकिन इनका गांधी सरनेम ये महात्मा गांधी से अपने को जोड़ के लगाते हैं, तो असली महात्मा गांधी तो महात्मा गांधी थे, तो नकली है ही, इसमें तो कोई दो राय नहीं। पूरी भारतीय संस्कार संस्कृति में अगर जिससे शादी हो जाती है तो हम, हमारा गोत्र और हमारा सब कुछ उसी के नाम से हो जाता है। तो अगर मान लीजिए प्रियंका गांधी ने वाड्रा से शादी किया तो फिर तो प्रियंका वाड्रा हो गई ना, फिर प्रियंका गांधी कैसे हो गई? तो हर जगह इन लोगों ने वोट के लिए अपने बच्चों का नाम मुस्लिम समाज से मिलते जुलते नामों के रूप में रखा। रेयान वाड्रा, हमारे यहाँ तो नहीं, रेयान हिंदू तो कोई नहीं रखता। तो प्रियंका वाड्रा तो ठीक बात है, प्रियंका गांधी वाड्रा मेरी समझ में नहीं आता कि क्यों रखा जाता है सिर्फ वोट के लिए।
राहुल गांधी, सोनिया गांधी देश को छोड़ के भागने वाले हैं। ये जिस ढंग से भारत को तोड़ने की बात कर रहे हैं, लोगों की संपत्ति छीनने की बात कर रहे हैं, मुसलमानों की बात कर रहे हैं, हमको तो लग रहा है ये माई बेटा को कोई देश से प्रेम नहीं है। इस बार 40 से कम, पिछले बार से कम सीट आएगी, ये भारत छोड़ के भागेगा।
अब ये देखिए खाटी जो रायबरेली और अमेठी वाली जो पॉलिटिक्स हो रही है, यूपी बिहार वाली, वो चल रही है यहाँ पर। गुरुजी बताइए, हाँ प्रियंका जी को मोदी जी के कपड़े इतने साफ क्यों हैं? मेरे पिताजी के कपड़े तो गंदे होते थे, लोगों से मिल के आते थे, हाथ नील पड़ जाते थे, छिल जाते थे हाथ, लोग इतना पकड़ हाथ पकड़ के मिलते थे।
अब देखिए सौरभ जी, ये पूरा देश जानता है, 2014 में जब चुनाव था तो मोदी जी ने कोई 400 के आसपास पूरे देश में साल भर में 434-435 रैलियां की थी उस समय। 2014 में जो है 134 के आसपास रैलियां की थी और दो जो है वो रोड शो किया था। अभी तक 136-38 शायद रैलियां हो गई थी। दो दिन पहले तक मैं काउंट किया था, उस समय से 134 रैलियां हो चुकी थी प्रधानमंत्री की। 20 के आसपास इंटरव्यू दे चुके थे। वो आपका इंटरव्यू अगर काउंट मैं नहीं किया हूं क्योंकि उसके बाद कम से कम 10-15 इंटरव्यू और दे चुके हैं। इतने अखबारों को उन्होंने लगभग रीजनल अखबारों को भी इंटरव्यू दे चुके हैं। कोई ऐसा दिन नहीं होता है जब प्रधानमंत्री की तीन सभा और एक रैली नहीं होती है, एक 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 जो है रोड शो नहीं होता है। तो एक तो उस तरफ ये पूरा देश जानता है और आप उनके दुश्मनों से भी पूछेंगे तो कहेंगे यार इतना खपा रहा है। हर कॉन्स्टिट्यूएंसी को लगभग या उससे दो कॉन्स्टिट्यूएंसी को मिलते हुए एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को टच करने का लगभग प्रयास हुआ है प्रधानमंत्री के द्वारा। और आप देखेंगे कि चुनाव से पहले ही इसकी शुरुआत हो चुकी थी, मतलब आप जनवरी से इसकी शुरुआत आप देख सकते हैं और उस पे उस पे बाद में अब तो मतलब तीन सभाएं तो रोज ही करीब करीब होती हैं।
हाँ, धीरे धीरे पहले कम था, बढ़ता गया। ना, तभी प्रियंका जी तभी तो पूछ रही, तब भी तब भी कपड़े चमकदार हैं।
इसलिए एक तो मैं फिर भी मैं कह रहा हूं, फिर भी मैं कह रहा हूं कि राहुल गांधी का अभी जब फोटो ये दिखा रहे होंगे तो ये ऐसा ही होता है जब परिवार नष्ट हो चुका होता है तब आदमी अतीत झांकना शुरू करता है, मेरे बाप दादे कैसे थे। एक जमींदार का सब चीज लूट चुका होता है, लूटे पीटे मजनू की स्थिति में जब वो आ चुका होता है तब वो पुरानी अपनी तस्वीरें फाइल से निकाल करके देखना शुरू करता है, हमारे दादा कैसे थे। क्योंकि गौरव करने के लिए आपकी अपनी पूंजी जब नहीं रहती है तब आप अपने दादे परदादे की तरफ जाते हैं। दादे परदादे की तरफ जाते तब भी एक बात थी, बगल में बहुत दूर नहीं है फिरोज गैंडी, वो फिरोज गांधी नहीं थे, फिरोज गैंडी थे, G H A N D Y था।
तो गांधी कैसे हो गए थे फिर?
हाँ, तो अब चूंकि गांधी बिकता है इस देश में, इसलिए वहां से वो गांधी हुआ। और फिर उन्होंने जो जो उन्होंने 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 किसका नाम दिया था?
बहुत लोग कहते हैं महात्मा गांधी ने उनको अपना नाम दे दिया था, ऐसा सही है क्या?
उन्होंने अपना नाम श्रीमती इंदिरा को दिया था, फिरोज गांधी को नहीं दिया था। फिरोज तो गांधी ही थे। लेकिन मजेदार बात है कि मैं, मैं, मैं मजेदार बात है कि देखिए, जो जो भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद के संसद के लिए लड़ रहे हैं, उन्होंने ठीक बोला कि भारतीय संस्कार और भारतीय परंपरा के अनुसार शादी के बाद पत्नी का गोत्र बदल जाता है, वो भी गोत्र उसका वही होता है जो पति का होता है।
अच्छा हाँ, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं, इंदिरा जी गांधी कैसे हो गई?
और सामान्यतः आप देखेंगे तो उसमें उसके अनुसार तो जो राजीव गांधी थे वो तो पारसी हुए, उनसे निकला हुआ संतान पारसी और एक क्रिश्चियन महिला, उनसे निकला हुआ संतान वो हिंदू के यहाँ हुआ। क्या हिंदू उनका बैप्टाइजेशन कभी हुआ है? क्या उन्होंने घोषित किया है? ऐसा तो नहीं है। तो ये बात, ये सवाल तो इस देश में है। और आप जब जनेऊ चढ़ाते हैं, और सबसे बड़ी बात कि मन में जब होता है ना, तो हिंदुओं के प्रति इतनी अगाध जिसे घृणा भारत के बाहर जाकर के, यदि पश्चिम क्रिश्चियन की दुनिया में यदि आप भारत के हिंदुत्व, हिंदू समाज, हिंदू मंदिरों, हिंदू सभ्यता के बारे में यदि आप टिप्पणी करते हैं, गलीच वाली टिप्पणी करते हैं, तो ये मान करके लोगों को चलना पड़े।
हम्म नहीं नहीं, भैया ऐसा राहुल गांधी ने नहीं किया है, सैम पित्रोदा बोलते रहते हैं कुछ कुछ।
नहीं, राहुल गांधी ने ही नहीं, सैम पित्रोदा तो उनके गुरु थे। मैं एक बात मुझे बताऊं कि मुझे मेरे अपने बाप दादों को कोई गाली दे दे और हम चुपचाप बैठे रह जाएं, मेरे हिंदुत्व को कोई गाली दे दे तो मैं चुपचाप बैठा रहूंगा या प्रतिकार करूंगा? क्रिश्चियन एक एक क्रिश्चियन एक क्रिश्चियन पादरी भारत के हिंदू समाज को, हिंदुत्व को गाली दे रहा है और राहुल गांधी बैठे हुए मौन सुन रहे हैं, प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं कर रहे हैं, तो उनकी उनकी प्रतिबद्धता पर प्रश्न चिन्ह तो है।
वो ठीक है, नहीं लेकिन मैं कह रहा हूं दिनेश प्रताप सिंह जो राहुल गांधी के सामने चुनाव लड़ रहे हैं वो, लेकिन ये मुद्दा जो जो जिस मुद्दे पर चल पड़ रहे हैं अभी दिनेश प्रताप सिंह, इसका कुछ लेना देना है उस चुनाव से? चुनाव में बिकेगा ये मुद्दा कि प्रियंका वाड्रा है, गांधी नहीं है?
नहीं देखिए, चुनाव में तो नहीं नहीं चुनाव में ये कतई कोई काम नहीं करने वाला है और दिनेश प्रताप सिंह को तो और इसमें नहीं फंसना चाहिए। ये वो मुद्दे हैं जिसको हम कहते हैं ना कि बड़ी डिबेट का इशू है कि गांधी थे तो गांधी कैसे हो गए, कौन क्या नाम लगाता है, और मुझे लगता है कि ये कोई विषय वहां है भी नहीं। दिनेश प्रताप सिंह वहां के स्थानीय व्यक्ति हैं, उनको कोशिश करनी चाहिए कि एक तो पहले भाजपा के अंदर जो नट बोल्ट है वो दुरुस्त करें, अदिति सिंह से जाके थोड़ा मान मनुहार करें, वो पूरी तरह से मोर्चा खोले हुए हैं, एकदम दिनेश प्रताप सिंह के साथ नहीं है।
हम्म
मनोज पांडे amit shah के जाने के बाद मान गए हैं, लेकिन अभी भी दिनेश प्रताप सिंह को बहुत से लोग नेता मानने को तैयार नहीं, उनको उन्हें ठीक करना चाहिए।
नहीं, वो थोड़ी वहां हिंदू मुसलमान वाली कोशिश भी कर रहे हैं कि मैं अस्सी में से हूं, मुझे मुझे अस्सी ही चाहिए।
दूसरा, हाँ दूसरा जो, हाँ लेकिन लेकिन दूसरा जो पहलू है उन्हें बात करनी चाहिए कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, जैसे हम इसकी बात कर रहे हैं रायबरेली कॉन्स्टिट्यूएंसी की, रायबरेली कॉन्स्टिट्यूएंसी में फिरोज गांधी, गांधी, गांधी अब बोलते भी समझ नहीं आता कौन सा वाला बोले, गांधी, तो फिरोज गांधी, गांधी और इंदिरा गांधी, इन्होंने जो काम किया उसके बाद रायबरेली में कोई काम नहीं हुआ।
गांधी,
सोनिया गांधी जी ने जितनी चीजें वहां लाई हैं, यानी इसको हम कहेंगे जो बड़े नाम के तौर पर गिनाते हैं, उनमें से कोई भी पूरा नहीं हो पाया।
हाँ संजीव।
मतलब अगर आप निफ्ट के सेंटर को लाने को, National Institute of Fashion Technology, जिसमें ऑल इंडिया से बच्चे आते हैं, कुछ बच्चे आए और उसको आप कहें तो फिर लोग कहेंगे अरे तो मजाक ही कर रहे हैं।
हम्म
और एम्स के लिए जमीन तक नहीं मिल पाई,
टाइम कम है। आप क्या रा, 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 इंदिरा गांधी के बाद कोई काम नहीं हुआ इन दोनों कॉन्स्टिट्यूएंसी में।
बिल्कुल कोई काम नहीं, बिल्कुल सिर्फ प्रतीकात्मक काम हुए।
वो तो वो तो बड़े काम बता रहे थे अपना एल्बम देखते हुए दोनों।
ये दोनों जो दोनों कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, ये बहुत ही मतलब जिसको हम कहें कि एक तरह से सिर्फ और सिर्फ आदमी को दिखाने के लिए कि अच्छा चलो ठीक है भाई बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी हम लेके आ रहे हैं, कुछ भी ऐसा बड़ा नहीं लेके आ पाए।
चलिए ठीक है, चलिए तो एक तो अब एक रायबरेली के लिए एक एक कर दीजिए आज का अनुमान आपका,
नहीं, अनुमान मेरा वहीं पर है। अनुमान ये है कि बहुत मुश्किल है राजीव राहुल गांधी के लिए वहां, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपनी अंदरूनी कलह से बहुत बुरी तरह से जूझ रही है।
ठीक है। चलिए सर, मुझे एक ब्रेक के लिए रुकना पड़ रहा है। समीर जी, राहुल जी, हम लोग ये डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे और एक दूसरा मुद्दा भी आगे आ रहा है, बहुत बड़ा मुद्दा है साहब। अरविंद केजरीवाल जी गायब हो गए, आपने देखा चुनाव के बाद, जेल से बाहर आने के बाद दो तीन दिन नजर आए, प्रचार में भी गए, फिर घर में बंद हो गए, क्योंकि मसला घर में ही आ गया, मुद्दा घर में आ गया, हंगामा घर में हो गया। स्वाति मालीवाल राज्यसभा की सांसद हैं, अभी तो भेजी गई हैं कुछ महीने पहले, वो गई अरविंद केजरीवाल से मिलने और वहां जो अरविंद केजरीवाल के सबसे निकट व्यक्ति हैं विभव कुमार, उनके पीए या पीएस, स्वाति मालीवाल कह रही हैं इसने मेरे साथ मारपीट की, पुलिस बुला ली स्वाति मालीवाल ने। खैर उन्होंने मुकदमा दर्ज नहीं किया। अब इसके बाद क्या हुआ, दो दिन तक सब गायब, अरविंद केजरीवाल भी गायब, विभव कुमार भी गायब, स्वाति मालीवाल भी गायब। स्वाति मालीवाल ने इतनी बड़ी बात कहने के बाद वो आई नहीं सामने। संजय सिंह कल सामने आए और उन्होंने कहा हाँ ये घटना सच है, विभव कुमार ने बदतमीजी की और हम मुख्यमंत्री के संज्ञान में पूरा मामला है, मुख्यमंत्री देख रहे हैं। तो कुछ कह रहे हैं लोग मुख्यमंत्री क्यों देखेंगे, पुलिस देखेगी जो देखना है। और स्वाति मालीवाल को बाहर आकर के साफ साफ बताना चाहिए उनके साथ हुआ क्यों, भाई घटना सीएम हाउस के अंदर की घटना है, मुख्यमंत्री के घर में हुआ है ये सब कुछ, और वजह क्या है इसके पीछे, इसको लेकर के जितने मुंह उतनी बातें।